हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, लेकिन जो भी साथी हमारे चैनल पर नए हैं या पुराने व्यूअर्स हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत सही अपडेट के लिए आपको इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करना होगा। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कोई वैकेंसी, कोई नोटिफिकेशन, कोई नोटिस आए तो आप तक तुरंत पहुंच जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। चलिए गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज हम बात करने वाले हैं UP triple S C PET की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। आप यहां पर देख सकते हैं UP triple S C PET समूह गा की संपूर्ण Guide है ये, जिसमें आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग हर एक चीज़ मिल जाएगी। और बाईस सौ से ज़्यादा यहाँ पर बहुविकल्पीय जो है महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। दो सॉल्व पेपर जो कि आपकी चौबीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को जो पेपर हुआ था उसके पहले और द्वितीय पाली में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल जो है ये आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है इसको डिजाइन किया गया है। ये बुक आपको मार्केट में भी मिल जाएगी, बुक स्टोर पर भी मिल जाएगी। नीचे मैंने लिंक दे दिया है, वहां से भी आप इसको जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहां देख सकते हैं Practise Set भी बेहतरीन तरीके का है और जो दोनों Practise Set हैं इसका जो है आपको एक्सप्लेनेशन भी सही से मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर स्क्रीन पर जो है दो बुक और दिख रही हैं, इन दोनों बुक को आप जो है मार्केट भी आप परचेज कर सकते हैं। ये भी जो है चक्षु पब्लिकेशन की है, बेस्ट बुक है, तो आप जाकर इनको ले लीजिए। सबसे पहले यहाँ पर एक बड़ी अपडेट आई है, छब्बीस हज़ार पुलिस कांस्टेबल की भर्ती होने वाली है। और पिछले आप लोगों ने सात आठ महीने से इसके बारे में सुन भी रखा होगा कि ये भर्ती आएगी, भर्ती आएगी, और आप लोग इंतजार भी कर रहे हैं, बहुत दिन दिनों से इंतजार कर रहे हैं और यही बताया जा रहा है कि इसकी भर्ती प्रक्रिया चल रही है। फिलहाल जो जानकारी मिली वो ये मिली है कि जो भी परीक्षा कराने वाली एजेंसियाँ हैं उन सबका नाम जो है फाइनल हो चुका है और ये जो आपकी भर्ती है सिर्फ और सिर्फ फंसी है प्रस्ताव को लेकर के। जैसे ही प्रस्ताव शासन के पास जाएगा उसकी अनुमति मिलेगी, आपकी भर्ती शुरू हो जाएगी। अध्याचन वगैरह सब कुछ पहुँच गया है, परीक्षा एजेंसियों का भी सब कुछ हो गया है। कल इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक जो यहाँ पर चैनल है आप यहाँ पर देख सकते हैं, इन्होंने बताया है कि ये कल की ट्वीट है, ये मैं नहीं बता रहा हूँ, और आप देख सकते हैं ट्वीट किया इन्होंने और इन्होंने कहा कि यूपी पुलिस में बारहवीं पास के लिए बम्पर भर्ती जल्द शुरू होगी, छब्बीस हज़ार दो सौ दस कांस्टेबल भर्ती प्रक्रिया। तो फिलहाल यहाँ पर जल्द बात की गई है, लेकिन जल्द पर आप लोगों को तो बिल्कुल जो विश्वास नहीं होगा, क्योंकि जब डेट आ जाती है, विज्ञापन आ जाता है, तभी आज के डेट में हम लोग भर्ती पर विश्वास कर सकते हैं। तो जो सूचना मिल रही है वो यही मिल रही है कि कभी भी आपका जो प्रस्ताव है वो बनाकर भेजा जा सकता है शासन के पास में, और शासन के पास प्रस्ताव जाएगा तो बस ये मान के चलिए तीन से चार दिन में उस पर मोहर लग जाएगी। बस यही चीज़ है कि प्रस्ताव पहुँच जो है भेजने में देरी हो रही है और कुछ नहीं। इसलिए अगर आप तैयारी कर रहे हो पुलिस कांस्टेबल की तो आप अच्छे से तैयारी करिए, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा हार्ड होने वाला है। चलिए अगली अगर हम बात करें तो अगली जो यहाँ पर अपडेट है वो है टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर के। भर्तियों पर जोर, हाथ पर हाथ धरे बैठा चयन बोर्ड। एक और सरकार का और तेजी से भर्तियां पूरी करने पर है, तो वहीं उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हाथ पर हाथ धरे बैठा है। सदस्यों के सभी दस पद रिक्त होने के कारण प्रदेश के पैंतालीस सौ से अधिक सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में शिक्षकों और प्रधानाचार्यों की भर्ती नहीं हो पा रही है। यहां तक कि प्रधानाचार्य भर्ती दो हज़ार तेरह के सारे विधिक अड़चने दूर होने के बावजूद सदस्यों की कमी के कारण ही परिणाम घोषित नहीं हो पा रहा है। अध्यक्ष वीरेश कुमार ने इस भर्ती के बचे हुए छह अभ्यर्थियों के साक्षात्कार उनतीस जुलाई के लिए थे, लेकिन उसके एक महीने बाद ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है। इसके अलावा प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी और प्रवक्ता पीजीटी के इकतालीस सौ तिरसठ पदों पर 16 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन लेने के डेढ़ महीने बाद केंद्र निर्धारण की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी है। तो इसका सबसे बड़ा रीजन है कि हमने हम, आपको पहले भी कई सारे वीडियोज में बताया है कि परीक्षा तिथि का ऐलान इसीलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि अभी परीक्षा केंद्र की जो है जानकारी सही से मिल नहीं पाई है। ठीक है, बारह जिलों में जो है परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे उत्तर प्रदेश में, उसको लेकर के जो है मांगा गया है कि आपके यहाँ पर जिले में कितने केंद्र हैं, कितने जगह पर बैठने की क्या क्या व्यवस्था है, कितने लोग एक सेंटर पर बैठ सकते हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में मांग की गई है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा कमी है जो नहीं निकल कर आ रही है आप लोगों का, वो यही है कि इसके दस के दस सदस्य जो हैं वो अनुपस्थित हैं चयन बोर्ड के। जब तक वो सदस्य नहीं आ जाएंगे तब तक चीज़ें यहाँ पर कुछ क्लियर नहीं होंगी। वही चीज़ यहाँ पर बात बताई गई है। समझ में आ गई बात? चलिए, यहाँ पर लिखा है कि चयन बोर्ड में सदस्यों के दस पदों के लिए पंद्रह मई तक आवेदन मांगे गए थे। इनमें से दो पद शिक्षा विभाग में अपर शिक्षा निदेशक स्तर के अधिकारी के हैं, जिनके लिए आधा दर्जन अफसरों ने भी फॉर्म नहीं भरे हैं। शेष आठ पदों के लिए सर्वाधिक महामारी है सॉरी मारामारी है और साढ़े आठ सौ से अधिक आवेदन मिले हैं। सूत्रों के अनुसार इतनी बड़ी संख्या में आवेदन मिलने के कारण ही सदस्यों की चयन प्रक्रिया पूरी नहीं हो पा रही है। तो साढ़े आठ सौ से ज़्यादा आवेदन मिले हैं, इसलिए बताया जा रहा है कि इनका जो है नियुक्ति करने में थोड़ी दिक्कत हो रही है, चयन उन लोगों का हो नहीं पा रहा है क्योंकि उन्हीं साढ़े आठ सौ लोगों में से दस लोगों को यहाँ पर छांटना है। तो कुल मिलाकर थोड़ा काम मुश्किल है, जब तक ये काम नहीं होगा तब तक परीक्षा तिथि भी नहीं आएगी, इसलिए ये काम जल्दी से करवाया जाए। और जो छात्र हैं वो मांग भी कर रहे हैं कि पहले आप अपनी नियुक्ति कर लीजिए, बाद में हम लोग की कर लीजिएगा। ठीक है, छात्र जाकर वहां पर ज्ञापन वगैरह दे रहे हैं। चलिए अगली अपडेट है यहाँ पर, राजकीय महाविद्यालय में लिपिक के 21 पदों पर भर्ती होगी। प्रदेश के राजकीय महाविद्यालयों में लिपिक के 100 से अधिक पद खाली हैं। खाली पदों में से 21 पद पदोन्नति से भरे जा सकते हैं। इसके लिए उच्च निदेशालय से प्रक्रिया शुरू हो गई है। पदोन्नति से खाली पदों को भरने के लिए 25 सितंबर को प्रयागराज में लिखित परीक्षा और टाइप टेस्ट कराया जाएगा। इसमें उत्तीर्ण होने के बाद चतुर्थ श्रेणी कर्मियों को पदोन्नति देकर लिपिक बना दिया जाएगा। प्रदेश भर में एक सौ बहत्तर राजकीय महाविद्यालय हैं। इन महाविद्यालयों में लिपिकों की भर्ती कई वर्षों से नहीं हुई है, इसलिए रूटीन के कार्य प्रभावित होते हैं। लिपिकों की भर्ती न होने से काम का दबाव बढ़ता जा रहा है। ऐसे में उच्च शिक्षा निदेशालय ने कुछ पदों को पदोन्नति से भरने को भरने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। सहायक निदेशक उच्च शिक्षा बी एल शर्मा ने बताया कि प्रमोशन से बीस प्रतिशत पदों को भरने से कई कॉलेज को लिपिक मिल जाएंगे, अन्य खाली पदों पर भर्ती बाद में की जाएगी। तो यहाँ पर अभी जो प्रमोशन वाली बात की जा रही है उनको तो प्रमोट कर दिया जाएगा, बाकी जिनको प्रमोशन से नहीं करना है उनको जो है थोड़ी दिन बाद उनकी जो है यहाँ पर अन्य खाली पदों पर भर्ती की जाएगी, यहाँ पर बता दिया गया है। अगली अपडेट है, राजकीय हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक के दो सौ छियासी पद जो है खाली हैं। प्रदेश भर के राजकीय हाई स्कूल में प्रधानाध्यापक के दो सौ छियासी पद खाली हैं। यह पद प्रमोशन से भरे जाने हैं। इन पदों को भरने के लिए पिछले कई महीनों से प्रक्रिया चल रही है। जून में दो सौ छियासी पदों के सापेक्ष दो सौ सैंतीस शिक्षकों को पदोन्नति देकर प्रधानाध्यापक बनाया गया था, लेकिन अब तक इनको स्कूल आवंटित नहीं किया गया है। लगभग हर जिले के राजकीय हाई स्कूल में प्रधानाध्यापक के पद खाली हैं। सबसे ज़्यादा शाहजहांपुर, खीरी, सहारनपुर, आगरा के स्कूलों में पद खाली हैं। अपर शिक्षा निदेशक राजकीय के के गुप्ता ने बताया कि निदेशालय से प्रक्रिया पूरी कर दी गई है। स्कूल आवंटन की सूची शासन से जल्द जारी हो जाएगी। वहीं जो पद खाली रह गए हैं उनके लिए फिर से डिपार्टमेंट प्रमोशन बैठक की आ, कमेटी की बैठक होगी। सभी स्कूलों में प्रधानाचार्य प्रधानाध्यापकों की तैनाती जल्द से जल्द की जाएगी। तो कुल मिलाकर यहाँ पर दो चीज़ों के बारे में बात की गई और ये दोनों जो है प्रमोशन की बात की गई है, चाहे फिर वो प्रधानाध्यापक के पदों या फिर पच्चीस पदों पर लिपिक की भर्ती हो। अगली अपडेट है असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती को लेकर के नब्बे हज़ार पदों पर सॉरी नब्बे हज़ार जो है आवेदन यहाँ पर हुए हैं। अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय में विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के नौ सौ इक्यासी पदों पर भर्ती के लिए नब्बे हज़ार एक सौ उनसठ अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा आयोग ने ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि इकतीस अगस्त रखी थी। कुल एक लाख चौदह हज़ार पाँच सौ चौदह अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया था, लेकिन इनमें से नब्बे हज़ार एक सौ उनसठ ने फीस जमा करते हुए अंतिम रूप से फॉर्म जमा किए हैं। उच्च शिक्षा निदेशालय की ओर से पहले 917 पदों का अधियाचन भेजा गया था, बाद में चौंसठ अतिरिक्त बढ़ने से संख्या जो है नौ सौ इक्यासी हो गई थी। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर नौ सौ इक्यासी पद हैं जिसके लिए नब्बे हज़ार आवेदन किए गए हैं। अगली अपडेट है यूपी बोर्ड को लेकर के अट्ठावन दशमलव सात आठ लाख विद्यार्थी देंगे 2023 की बोर्ड परीक्षा। 2023 की बोर्ड परीक्षा में अट्ठावन दशमलव सात आठ लाख छात्र छात्राएं शामिल होंगे। यूपी बोर्ड ने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के छात्र छात्राओं की शैक्षिक विवरणों की सूचना वेबसाइट पर 30 अगस्त तक अपलोड करने के निर्देश दिए थे। निर्धारित समय तक दसवीं में इकतीस लाख अट्ठाईस हजार और बारहवीं में सत्ताईस लाख पचास हज़ार एक सौ तीस, कुल अट्ठावन लाख अठहत्तर हज़ार चार सौ अड़तालीस विद्यार्थियों के आवेदन मिले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है अभी इसमें जो है बदलाव हो सकता है क्योंकि बोर्ड परीक्षा के आवेदन की थी जो है बढ़ाने की मांग की गई है, तो हो सकता है कि कुछ इसमें जो है चेंजेज यहाँ पर देखने को मिल जाए। अगली अपडेट है यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल की रिवाइज्ड उत्तर कुंजी के बारे में। आपको हम बता दें, अभी आप लोग पूछ रहे थे बहुत सारे कि सर जो है यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल में कितने नंबर पर बोनस मिल सकता है। तो आप सभी लोगों को हम बता दें जो लेखपाल की परीक्षा हुई थी उस पर बहुत सारे क्वेश्चन पर जो है आपत्तियां दी गई हैं। अगर आपने देखा हो अभी हाल ही में एक सहायक सांख्यिकी का अभी परसों ही जो है उसका आंसर की आया है और भी यूडीएलडीए की अभी आई है, तो आपने देखा होगा इन सभी क्वेश्चनों में चार से पाँच नंबर के प्रश्न में जो है बदलाव किया गया है। यूपी ट्रिपल एस सी की ये सारी भी भर्तियां हैं। ऐसे में अगर हम बात करें यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल की, तो इसमें भी जो है स्वाभाविक है कि बहुत सारे प्रश्नों पर जो है यहाँ पर बदलाव होगा और कम से कम दो से तीन नंबर पर आप लोगों को जो है बोनस अंक दिया जाएगा। बाकी अगर बात करें इसकी रिवाइज उत्तर कुंजी कब तक आएगी, तो इसकी रिवाइज उत्तर कुंजी उम्मीद यह है, जैसा कि मुझे जानकारी मिल रही है, कि इसी सितंबर के माह में आपकी ये जो है रिवाइज उत्तर कुंजी आ जाएगी और अक्टूबर लास्ट में या फिर नवंबर के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट भी जारी किया जा सकता है। तो फिलहाल जो सूचना मिल रही है वो आपको हमने यहाँ पर बता दिया है। तो आज के लिए इतनी सारी अपडेट थी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।